बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, welcome back to my YouTube channel. So हमने CS606 की प्रिपरेशन की थी पिछली वीडियो में, अब यही उस वीडियो का पार्ट है जिसमें हम कंटिन्यू करेंगे पेपर सिक्स से। सो, देख लेते हैं पेपर सिक्स में क्या है। सो, इस वीडियो में हम काफ़ी सारे पेपर डिस्कस करेंगे और at the end of the video मैं आपको बताऊंगी कि कौन कौन से लेक्चर्स इंपॉर्टेंट हैं और कौन कौन से टॉपिक आपने ज़रूर करने हैं। सो, ये हमारे पास एक और पेपर है, इसमें एटी परसेंट एम सी क्यूज़ जो है वो पास से थे, तो ये आपकी लक पे भी डिपेंड करता है। हो सकता है कि आपके बहुत सारे एम सी क्यूज़ पास से आ जाएँ, हो सकता है कि बहुत सारे एम सी क्यूज़ ना आएँ, हो सकता है कि कॉन्सेप्चुअल भी पूछ लें, जैसे कि हमने पिछली वीडियो में लाइव वेरिएबल देखा था, बेसिक ब्लॉक देखा था, तो वैसे क्वेश्चन क्वेश्चन जो है वो कॉन्सेप्चुअल भी आ सकते हैं। अब इसमें देखें which information we get from the second Y A C C file, तो ये दोबारा से एक क्वेश्चन आ चुका है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने इसको ज़रूर करना है। What which type of information is store in memory of a code segment, ये भी दोबारा आ चुका है। अगला पेपर देखते हैं, तो इसमें मोस्टली क्वेश्चन जो है वो रिपीट किए थे। Third section of Y I C file, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इनहेरिटेड एट्रीब्यूट वाला भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कंटेक्स्ट फ्री पार्सिंग क्या होती है और कंटेक्स्ट सेंसिटिव पार्सिंग क्या होती है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये टेबल वाला क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये लेक्चर नंबर ट्वेंटी थ्री है, पेज नंबर सेवेंटी सेवन, आप इसको वहाँ से कर सकते हैं। सो एम सी क्यूज़ देखें, कुछ मास से थे और कुछ कॉन्सेप्चुअल भी थे, तो आपके एम सी क्यूज़ कुछ कॉन्सेप्चुअल भी आ सकते हैं क्योंकि ये सब्जेक्ट ही कॉन्सेप्चुअल है। तो आपने बिल्कुल परेशान नहीं होना, आपने बिल्कुल उसको अच्छे तरीके से सोचना है, उसको अच्छे तरीके से रीड करना है, तभी आप उसको अटैम्प्ट कर पाएंगे। नेक्स्ट पेपर देखते हैं, why does compiler need to consider by applying optimization. ये ऑप्टिमाइजेशन वाला क्वेश्चन भी रिपीट हुआ हुआ है, तो ये भी आपने अच्छे से कर लेना है, हैंडआउट्स में मौजूद है topic. N F A, N F A का भी टॉपिक हमने देख लिया। उसके बाद ये लाइव वेरिएबल वाला क्वेश्चन सेम वही दोबारा आ चुका है, ए बी सी डी, तो ये हमने पिछले लेक्चर में सॉल्व कर लिया था। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट पेपर है, इसमें एक ट्री दिया हुआ था और इसको इन ऑर्डर ट्रांसवर्सल में करना था, तो ये भी अलग आप टॉपिक आपने कर लेना है कि कैसे हम ट्री को चेंज करते हैं। उसके बाद है कैरेक्टरिस्टिक ऑफ लाइव वेरिएबल, ये भी हमने पिछले लेक्चर में कर लिए। तो इस पेपर में मोस्टली क्वेश्चन वही थे जो पीछे रिपीट हो चुके हैं। एक ये वाला क्वेश्चन न्यू था, इस क्वेश्चन की सही से समझ नहीं आ रही कि लॉजिक क्या है। A table with left column fill था और राइट कॉलम आपने फिल करना है, तो जितने भी इस तरह के टेबल हैं ना आपके हैंड आउट्स पे, वो आपने सारे करने। हो सकता है कि कोई एक कॉलम जो है वो फिल ना किया हो और आपको फिल करना पड़ जाए, जैसे कि यहाँ पर आपको सब कुछ दिया होगा और एक्शन पूछा जाएगा कि कौन सा एक्शन शिफ्ट है, कौन सा एक्शन रिड्यूस है और कौन से स्टेट में ये एक्सेप्ट होगा। तो आपको जब पता होगा, ये सारा टेबल आपको दिया होगा, आपने सिर्फ ये वाला पार्ट इसका फिल करना है। तो इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि इसको कैसे फिल करते हैं, तो ये आपने देख लेना है हैंडआउट से। उसके बाद नेक्स्ट पेपर देख लेते हैं। नेक्स्ट पेपर में एलेक्स और फ्लेक्स है, ये आपका मिड टर्म से है तो उसको हम स्किप कर लेते हैं। उसके बाद ये लाइव वेरिएबल वाला दोबारा आ गया है और L A L R parser algorithm भी बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है सेमेंटिक रूल क्या है ग्रामर के, तो ये हमारे पास कुछ रूल्स हैं, हर ग्रामर से रिलेटेड डिफरेंट डिफरेंट रूल्स हैं, आपकी बुक में ही दिए हुए। तो जितने भी रूल्स आपकी बुक में दिए हुए हैं आपने वो सारे रूल अच्छे से करना है, ये रूल आपके लिए इंपॉर्टेंट है। उसके बाद नेक्स्ट पेपर देखते हैं, एम सी क्यूज़ जो है वो सहर की फ़ाइल में से भी थे। जो सहर ऑब्जेक्टिव फाइल है वो उसके मैंने एम सी क्यूज़ देख लिए हैं, सारे करेक्ट हैं, वो मैंने इसकी इसी फाइल के एंड पे अटैच कर दिए, तो वो ऑब्जेक्टिव भी आपने ज़रूर करना है।
उसके बाद फंक्शन प्रिमिटिव ट्रांसफॉर्मेशन की एग्जांपल देनी थी। लाइव वेरिएबल बार बार आ रहा है, इसका पर्पस क्या है, इसका यूज़ क्या है, तो ये भी आपने अच्छे तरीके से टॉपिक करना है। उसके बाद ये काफ़ी सारे क्वेश्चन हैं जो रिपीट हो रहे हैं, तो रिपीट वाले क्वेश्चन हम नहीं करें, हम स्किप कर देते हैं उनको। और उसके बाद हम पेपर नंबर ट्वेल्व पे पहुंच जाते हैं। टर्मिनल और नॉन टर्मिनल वाला जो टॉपिक है ना, ये भी मिड वाला है, तो आप इसको स्किप कर सकते हैं क्योंकि इस दफ़ा आपके जो पेपर है ना वो नाइनटीन लेक्चर से स्टार्ट हो रहे हैं, मिड का कोई भी पोर्शन ऐड नहीं होगा। पहले होता था कि ट्वेंटी परसेंट ऐड होता था, तो वो भी इस दफ़ा नहीं है। उसके बाद ये सारे स्क्रीनशॉट अटैच हैं, आप अच्छे से रीड कर सकते हैं। ये सारे बिल्कुल सिंपल सिंपल सी बातें लिखी हुई हैं, जो समझाने वाली मैं आपको ज़रूर समझाऊंगी। उसके बाद है when compiler use a stack for allocation at run time for storing variable. So ये वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये मैंने एक website से जो है वो लिया है, तो आपने इसका भी कॉन्सेप्ट क्लियर करना है। फिर बेसिक ब्लॉक वाला क्वेश्चन आ चुका है, हमने पिछले लेक्चर में देखा था कि बेसिक ब्लॉक को कैसे फाइंड करते हैं। तो अब यहाँ पर क्वेश्चन में वैल्यूज़ डिफरेंट थी, इसमें वैल्यू डिफरेंट है, तो आपने सेम उसी तरह से करके इसका बेसिक ब्लॉक फाइंड करना है। सो ये बेसिक ब्लॉक वाला क्वेश्चन बहुत आसान है, आपका तीन नंबर का या पाँच नंबर का ज़रूर आएगा। तो ये वाला टॉपिक तो आपने हर हाल में ज़रूर ज़रूर करना है बेसिक ब्लॉक वाला। उसके बाद नेक्स्ट पेपर है, इसमें देख लें thirty to thirty five M C Q जो है वो पास्ट पेपर से है इनके। उसके बाद इसको ट्राइवर्स करना था तो ये ट्राइवर्स किया हुआ है। फिर why compiler use multiple instruction representation क्यों यूज़ करता है, वाई ए सी फाइल बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार इसका क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, ठीक है। उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है जो कुछ स्टूडेंट ने शेयर किया है, हम उसको भी देख लेते हैं। रेगुलर एक्सप्रेशन जो है वो क्या इस स्ट्रिंग को डिस्क्राइब करी, तो ये डिफरेंस डिफरेंस डिस्क्राइब करी है। The M C Qs was asked two times in the paper, कौन सा एम सी क्यूज़ ये वाला। सो ये क्या है, इसका बी ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। उसके बाद है lexical analysis generate automatically construct a dash that recognise token. So lexical analysis क्या एनालाइज करता है, एफ ए को करता है। तो ये सारे ऑप्शंस लगे हुए हैं, आगे साथ पेज नंबर भी मेंशन है। सो पेज नंबर सिक्सटी फाइव से ऑनवर्ड जो है ना वो आपका फाइनल टर्म इस दफ़ा है। तो पेज नंबर सिक्सटी फाइव के बाद वाले आपने सारे टॉपिक्स को अच्छे तरीके से करना है। अब ये पेज नंबर ट्वेंटी फाइव है तो ये आप स्किप कर सकते हैं ये वाला एम सी क्यू, क्योंकि ये अभी आपके इसमें इन्वॉल्व नहीं है, ठीक है। ये पेज नंबर एटीन से ये भी आप स्किप कर दें। ये पेज नंबर नाइन्टी एट से तो ये आपने करना है क्योंकि पेज नंबर सिक्सटी फाइव से हमारा फाइनल स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो ये कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट एम सी क्यूज़ हैं, ये वाले एम सी क्यूज़ जो आपने हर हाल में करने हैं, थर्टी एम सी क्यूज़ हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। उसके बाद यहाँ लास्ट में मैंने कुछ इंपॉर्टेंट लेक्चर्स भी लिख लिए हैं कि कौन से लेक्चर जो है वो इंपॉर्टेंट है। लेक्चर जो लास्ट फोर लेक्चर्स हैं ना वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसी में बेसिक वेरिएबल दिया हुआ है, उसी में जो है वो लाइव बेसिक ब्लॉक दिया हुआ है, लाइव वेरिएबल दिया हुआ है। तो लेक्चर नंबर forty five, forty four, forty three और फोर्टी टू ये लेक्चर्स तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ना, इसमें से आपका सब्जेक्टिव में लॉन्ग ज़रूर आएगा इन लेक्चर्स में से। इसके अलावा लेक्चर थर्टी एट, थर्टी नाइन भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ट्वेंटी सेवन और थर्टी भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पास टाइम कम है तो आपने ये वाले लेक्चर ज़रूर ज़रूर करने हैं। उसके बाद आपने ये फाइल भी करनी है करंट पेपर्स की।
और इस फाइल की एंड पे जो है वो मैंने सहर वाली क्विज़ की फ़ाइल अटैच कर दी है। ये फ़ाइल इसमें काफ़ी एम सी क्यूज़ रिपीट हुए हैं स्टूडेंट्स के अकॉर्डिंग, सो इसलिए ये फ़ाइल मैंने अटैच कर लिया है। इसके एम सी क्यूज़ सारे ही करेक्ट हैं और 65 से ऑनवर्ड जो हैं वो आपने नहीं कर, 65 से ऑनवर्ड आपने करने हैं, 65 से पीछे वाले आपने नहीं करने। तो ये कुछ ही एम सी क्यूज़ है, ज़्यादा लंबी फ़ाइल नहीं है, तो आपने ये फ़ाइल भी करनी है। इसके अलावा जो है वो आपने जुनैद की फ़ाइल भी करनी है और वकार और मुआज़ की फ़ाइल भी अपने करनी है। तो वो आपको किसी भी website से मिल जाएगी, बस आपने क्रॉस चेक कर लेना है कि उसके एम सी क्यूज़ के आंसर जो है वो राइट लगे हुए हैं या नहीं लगे हुए। बाकी इंशाअल्लाह ताला अगर आप इसके अकॉर्डिंग तैयारी करते हैं, आप करंट पेपर्स के अकॉर्डिंग तैयारी करते हैं तो आपका पेपर बहुत अच्छा हो जाएगा। इसके अलावा जो अभी 2023 में जो पेपर होने वाले हैं उसमें भी बच्चे आके ज़रूर शेयर करते हैं अपना पेपर, डिफरेंट ग्रुप्स में शेयर करते हैं, वेबसाइट्स पे शेयर करते हैं, यूट्यूब पे पेपर शेयर हो जाता है। तो आपने वो सारे पेपर्स भी एक दफ़ा ज़रूर देख लेने हैं उनको, अगर आपके पास टाइम है तो आप उनको सॉल्व करें। करंट पेपर से पेपर रिपीट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। कभी कभी तो ऐसा होता है कि करंट पेपर पूरा ही रिपीट हो जाता है, तो करंट पेपर से रिपीट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, तो आपने करंट पेपर ज़रूर सॉल्व करने हैं। इसके अलावा आपने पिछले सालों के जैसे 2022 का पेपर अभी हमने सॉल्व किया, 21 है, 19 है, 18 है, जहाँ से भी आपके जो जो ईयर्स के पेपर आपको मिल रहे हैं ना, आपने वो सारे सॉल्व करने। इससे क्या होता है, आपको आइडिया भी हो जाता है और कभी कभी जो है वो रिपीट भी हो जाते हैं क्वेश्चन। सो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, इस वीडियो से आपका ज़रा सा भी फ़ायदा हुआ है तो उसको लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो लोग भी इसकी सब्जेक्ट की तैयारी बहुत अच्छे से कर सकें। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन में मैं इस फाइल का लिंक डाल दूँगी जिसमें फिफ्टी पेज की ये फ़ाइल है, तो आपने ये फ़ाइल ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों के लिहाज से इंपॉर्टेंट है, आपने इस फाइल को अच्छे तरीके से कर लेना है और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना है। Thank you.